Hello dosto, SD Electronics में आप सभी का स्वागत है। फिर से एक नया वीडियो लेके मैं हाजिर हुआ हूँ आपके साथ। आज का जो वीडियो ये बहुत इंटरेस्टिंग है। आप सभी के मन में ख्याल आता होगा कि ये जो हमारा voltage regulator होता है इसका हम connection kaise kare या यहाँ पर कौन सा इनपुट है कौन सा आउटपुट है, उन उन सभी क्वेश्चन का जवाब लेके मैं आज का ये वीडियो बना रहा हूँ। आप वीडियो के एंड तक देखते रहिए, उम्मीद है आपको अच्छा लगेगा। अगर आपको अच्छा लगा है तो लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और पास में बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करना। इससे क्या होगा कि जब भी मैं न्यू वीडियो अपलोड करूँ तो आपके पास सबसे पहले नोटिफिकेशन पहुँच जाए और आप इस वीडियो को देख सके। चलिए आज की इस वीडियो को हम शुरू करते हैं। और एक बात मैं आपको बता दूं कि मैंने इस चैनल में बहुत से न्यू न्यू वीडियो आया है, उस वीडियो को भी आप जाके देख लीजिए। उम्मीद है आपको अच्छा लगेगा। उन वीडियो को भी अगर आपको अच्छा लगा है तो उसको लाइक कर दीजिएगा और उन वीडियो की कोई भी पार्ट अगर आपको परेशानी हो रहा है समझने में तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करना और दोस्तों के साथ बहुत बहुत शेयर कीजिए इस वीडियो को, जिन लोगों को इलेक्ट्रॉनिक्स इलेक्ट्रिक में इंटरेस्ट है उन लोगों के साथ। तो चलिए आज की इस वीडियो को हम शुरू करते हैं। ये जो voltage regulator का connection हम kaise kare आपको मैं एक एक करके समझा देता हूँ। ये जो voltage regulator होता है ये हमारा 7805 का ये बेसिकली यूज़ होता है। हमारा जो वो पैनल होता है ना, यूएसबी का पैनल, उसके लिए हम इसको यूज़ करना पड़ता है इसको हमको, क्योंकि बड़ा बड़ा मशीनों में या एम्पलीफायर में 12 वोल्ट 24 वोल्ट उससे भी ज़्यादा से ज़्यादा वोल्ट की ट्रांसफार्मर लगा होता है। वहाँ से डायरेक्ट 5 वोल्ट को निकालने के लिए ये सर्किट यानी ये रेगुलेटर यूज़ किया जाता है। ये हमारा जो भी वोल्ट इसमें देगा, इसमें जो भी वोल्ट आप देंगे उससे ये 5 वोल्ट ही निकालेगा। तो चलिए इसका connection मैं आपको फटाफट बता देता हूँ। देखिए इसमें 3 पिन होता है, 3 पिन होता है। इस पिन में ये जो बीच वाला पिन होता है, ये पिन हमारा इससे कनेक्ट कनेक्टेड रहता है, यानी कि ये जो हीट सिंक होता है, हीट होता है इसमें, यहाँ से ये कनेक्शन कनेक्ट रहता है। और ये जो हमारा लेफ्ट का पिन है, ये पिन जो होता है ये हमारा को वोल्टेज इनपुट देने के लिए पिन है, और ये राइट वाला जो पिन है ये हमारा आउटपुट देने के लिए। यहाँ पर किसी भी वोल्टेज दीजिए, यहाँ पर 5 वोल्ट आउटपुट निकलेगा। यहाँ पर मानिए आप 12 वोल्ट दीजिए तो यहाँ पर ये 5 वोल्ट निकलेगा, 9 वोल्ट दीजिए 5 वोल्ट निकलेगा, जो भी दीजिए आप इसको यहाँ पर से ये 5 वोल्ट बाहर निकालेगा। और इसका जो connection होता है, इस connection बहुत ही आसान होता है। ये जो हमारा ट्रांसफार्मर से ब्रिज रेक्टिफायर होकर जो हमारा प्योर डीसी से प्लस और माइनस जो वायर बाहर आता है, यानी कि जो हमारा वो आईसी में जाता है एम्पलीफायर में, तो वो जो दोनों वायर होता है उन दोनों वायर से इस ये कनेक्ट होता है।
वो जो प्लस वायर होता है वो यहाँ से यहाँ पर कनेक्ट होगा और जो माइनस होता है वो यहाँ पर कनेक्ट होगा। होने के बाद ये जो आखिरी जो पिन बचा होता है, इस पिन से हमारा फाइव वोल्ट आउटपुट निकलेगा। ये फाइव वोल्ट आउटपुट को हमारा वो जो यूएसबी पैनल होता है उसमें फाइव वोल्ट लिखा होगा देखना, वहाँ पर आपको देना पड़ेगा। और एक जो ग्राउंड पॉइंट होता है, आपको ग्राउंड कहीं से भी ले सकते हैं, सर्किट में से ले सकते हैं, इसमें से ले सकते हैं, बहुत सी जगह है ग्राउंड लेने के लिए, आपको परेशानी नहीं होगी। उम्मीद है आप समझ गए होंगे कि ये रेगुलेटर का कनेक्शन कैसे होता है। आपके मन में जो भी डाउट था वो क्लियर हो चुका होगा। अगर नहीं हुआ तो आप इस वीडियो की कमेंट में कमेंट कीजिए, मैं आपको उसके सोल्यूशन भी बता दूंगा। इस पूरा वीडियो को वॉच करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। और ये वीडियो आपको देखकर अच्छा लगा है तो लाइक कर दीजिए एक, और दोस्तों के साथ बहुत बहुत शेयर कीजिए वीडियो को, जिन लोगों के लिए इसके बारे में नॉलेज नहीं है उन लोगों के पास। और आज के लिए बस इतना ही, फिर एक न्यू वीडियो लेकर हाजिर होऊंगा मैं आपके साथ।